आज मैं जब मार्केट में गई तो मैंगो मिलने लगे थे तो मैंने पक्का तय कर लिया कि आज मैं आइसक्रीम बनाऊँगी। देख के मुँह में ही पानी आ रहा था और पके पके भी थे आम एकदम। सो मैंने आज बना दिया है mango icecream. बहुत ही बढ़िया टेक्सचर आया, देख रहे हो, एकदम क्रीमी क्रीमी। तो आप भी तैयार कर लो। बहुत ही कम समय में बहुत ही आसानी से ही हमारा आइसक्रीम तैयार हो गया, कोई झंझट नहीं है। कमेंट में आप ज़रूर बताना ये आपको कैसा लगा रेसिपी, और सब्सक्राइब तो बनता है फ्रेंड्स, ये आपका प्यार है। तो कैसे हमने तैयार किया है, चलो चलते हैं देखते हैं। सबसे पहले हम पके हुए आम ले लेंगे। इसके पल्प निकालने में बहुत आसानी होती है, इसीलिए हम ज़्यादा पके हुए ही आम यूज़ करते हैं। और ये मैंने कंडेंस मिल्क किया है, इसको बीट कर लिया है एक बार, और इसमें एसेंस डाल दिए हैं, वनीला एसेंस। आप अपने टेस्ट के अनुसार एसेंस डाल सकते हो, और चीनी मिला दिया है। और ये है पल्प हमारा। आप इसे ग्राइंड भी कर सकते हो, लेकिन मैंने इसे ग्राइंड नहीं किया है क्योंकि ये बहुत ही पके हैं। इसे मैं छन्ने से छानूँगी तो इसके पल्प आसानी से निकल जाएँगे। ये देखो, बहुत ही आसानी से निकल रहे हैं। मैंने एक बार बीटर यूज़ कर लिया है। अब जब मैंगो का पल्प निकल जाएगा तो दोबारा मैं इसमें फिर बीट करूँगी। आइसक्रीम का बस एक ही ध्यान देना है बनाते वक्त कि जब भी हम यूज़ करेंगे मिल्क को तो कंडेंस मिल्क, गाढ़ी मिल्क रहेगी तो आइसक्रीम बहुत बढ़िया बनेगी एकदम। देखो कलर भी आ गए हैं। इसे मैंने एक बार बीट किया था, दोबारा एक बार और बीट कर लूँगी मैंगो के साथ। इसमें सारा कुछ मिल चुका है, चीनी मिल गया है, एसेंस मिल गया है, मैंगो मिल गया है। अब कुछ करना नहीं है, बीट करके तीन से चार मिनट। अब इसे मैं एयर टाइट कंटेनर में रख दूँगी। चलो हमारा तैयार हो गया है मिक्सचर। अब डब्बे में डाल देनी है इसको और चार से पाँच घंटे निश्चिंत हो जानी है। ये रहा हमारा डब्बा आइसक्रीम की।
इसे फ्रीजर में हम रख देंगे चार से पाँच घंटे के लिए और हमारा ये आइसक्रीम पाँच घंटे बाद तैयार है। क्रीमी क्रीमी देख के मुँह में पानी आ रही है मेरी तो। चलो हम लोग एंजॉय करते हैं और आप भी फटाफट बनाने की तैयारी करो। घर की बनी आइसक्रीम हेल्दी भी होती है, इसमें फ्रूट्स है, मिल्क है, तो हम लोग एंजॉय भी कर सकते हैं अच्छी तरह से। और बहुत ही ज़्यादा गर्मी है तो चलो एंजॉय करते हैं mango icecream के साथ।